हेलो फ्रेंग्स वेलकम टू वर्चुबस आज फिर आपके लिए बहुत ही जरूरी सेशन लेकर रहा हूं जैसे कि आप जानते हैं आज आज आई बीपेस आरारबी क्लर्क या फिर ओफिस असिस्टेंट प्रिलिम्स 2018 के कुछ शिफ्ट्स थे पहले के जो तीन शिफ्ट्स है उनका एक्जाम एनिलिसिस अल्रेडी हम डाल चुके अगर आपने नहीं चेक किया है तो हमारे चैनल पर जाके आप देख सकते यह सेशन रहेगा चौथे और फाइनल शिफ्ट के अठारा अगस्त थे तो जैसे कि आप जानते हैं आज का एक्जाम काफी इजी लेवल का एक्जाम रहा हाई स्कोरिंग एक्जाम था ठीक है तो सबसे पहले बात करेंगे क्वांट के तो क्वांट का ओवराल लेवल इजी था दस सवाल आपके miscellaneous parts से थे वो थोड़े easy to moderate थे उसके इलावा सभी के सभी सवाल easy level के थे तो बात कर लेते हैं one by one एकी d.i.i.i.i.i पूचा गया था बहुत ही easy d.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i.i. से missing number series पूची गई 5 सवाल थे number series के पांचों के पांचों बहुत ही जल्दी बलने वाले सवाल थे कोई भी ऐसा सवाल नहीं था जिसमें आप अटके या फिर time लगें बहुत ही आराम से जल्दी जल्दी होने वाले सवाल थे easy level और finally quadratic equation भी पूछा गया पहली बार ऐसा हुआ है कि clerk, rrb clerk pre में quadratic equation पूछा गया है तो यह थोड़ा सा surprising था पर इतना भी ने क्योंकि इससे पहले के जो patterns हैं उन्हें हम देख चुके हैं कि quadratic equation खूब पूछा जा तो 5 सवाल थे बहुत easy level की quadratic थी अराम से आप बना सकते हैं तो overall level easy था 40 में से good attempt मैं मानूंगा around 32-35 अराम से good attempt ह तीज से plus तो आपको करना ही करना पड़ेगा अगर selection चाहिए तो ठीक है यह था quant next बात कर लेते हैं reasoning का reasoning का easy to moderate बोल सकते हैं पर really check करें क्योंकि easy to moderate भी इसलिए क्योंकि puzzles और sitting arrangement के खुब सवाल पूछे तोटल 5 sets थे क्या क्या थे single line sitting arrangement था all persons are facing north वाल सभी north को face कर रहे है single line बहुत सारी लोग बैठे हैं और आपसे number of अलगलेग चीज़े पूछ रखी थी circular sitting arrangement था आठ लोग थे सभी के सभी center facing थे parallel sitting arrangement था कुछ north कुछ south facing comparison based एक random puzzle पूछी गई थी और finally floor based पूछ थी जो बहुत easy थी 7 floor थी 7 लोग थी single variable थी बिलकुल भी problem नहीं कि बहुत ही जल्दी होने वाली पूछल थी तो टोटल 22 सवाल puzzle sitting arrangement से easy to mode alphabetical series से 5 सवाल ही पूछे गए जो पिछले साल के आपने pattern देखा हो पेपर देखा हो तो खूब सवाल सीरी से पूछे गए तो इस बार ऐसा नहीं हुआ इस बार puzzles और sitting arrangement से खूब सवाल पूछे गए alphabetical series से 5 ही सवाल थे easy level blood relation से आपके 3 ही सवाल थे एकदम easy level alphabet single जो सवाल रहते हैं दो सवाल पूछे गए तो बहुत easy direction sense से 3 सवाल बहुत easy और finally silogism silogism से 5 सवाल और बहुत ही easy सवाल थे नोट करने वाली बात है coding decoding से एक भी सवाल नहीं पूछा गया और ना ही inequality से तो वेटेज किसको दिया गया यह वेटेज गया पजल sitting arrangements को अगर आपने मेरा reasoning का reasoning का topic wise वेटेज अगर देखा हो तो काफी इस तरह से ही दिख रहे है उसमें जरूर मैंने inequality की बात की थी पर मैं यह exam में तो ऐसा हो जो बचे 20 साल के bank के exams है उसमें भी आप यह expect कर सकते हैं कि puzzle और sitting arrangement को खूब वेटेज दिया जाएगा तो ज्यादा से ज्यादा क्या practice करनी है हमें puzzle और sitting arrangement तो यह हमारा analysis था shift 4 का analysis था overall attempt में good attempts आपको बता देता हूं 68 to 74-75 तक यह good attempts माना जाएगा इससे क है तो chance बहुत कम है क्योंकि दोस्तो competition बहुत जादा बढ़ चुका है बच्चों की जो preparation का level है वो बहुत जादा high हो चुका है और paper का जो level था वो कुछ खास नहीं था ऐसा नहीं है कि difficult level का था बिल्कुल भी difficult नहीं उल्टा easy level का paper था अराम से निकाले जा सकता है अराम से attempt क किया जा सकता है अगर आपने त्यारी अच्छे से की हो उमीद है यह session आपके लिए helpful रहा होगा इसके लावा और जो भी सवाल आज के shifts में पूछे गए थे वो जल्दी से जल्दी वीडियो आपके लिए लाने के कोशिश करेंगे now that's all for today's session have a next day